नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं civil engineering support. दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग बात करने वाले हैं कि hidden beam kya hota hain, उसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, उसको घर के किस हिस्से में लगाना चाहिए, इसकी खासियत क्या है और इसको बनाने में कौन सी गलती होती है और किस साइड मतलब कि साइज वाइज मैं आपको जो है वो कंपेयर करके बताऊंगा। सबसे पहले मैं कुछ बेसिक आपको क्लियर कर देता हूं। ये वीडियो बिल्कुल टेक्निकल होने वाला है, लेकिन भाषा मैं बिल्कुल नॉर्मल इस्तेमाल करूंगा ताकि आम इंसान भी ये वीडियो देखे, अपना घर बनवा रहा होगा तो वो आराम से सीख जाए। दोस्तों ये देखिए, ये हमारा हो गया प्राइमरी beam हो गया, देख रहे हैं beam के दोनों छोर पर जो है वो एक कॉलम का सपोर्ट है, ठीक है। ये हमारा प्राइमरी beam हो गया, लेकिन जो हमारा hidden beam होता है वो secondry beam होता है, चूंकि उसके एंड में कॉलम की ज़रूरत दोस्तों नहीं होता है, वो सीधे हमारे प्राइमरी beam पे ही आके लोड को ट्रांसफ़र करता है और फिर हमारा प्राइमरी beam जो है वो लोड को कॉलम के थ्रू ग्राउंड में भेज देता है। ये नॉर्मल beam को कुछ देख लीजिए ताकि आपको आइडिया मिल जाए। दोस्तों ये नॉर्मल beam है और जब ये शटरिंग खुलेगा तो दोस्तों इस beam का आधा जो हिस्सा है वो आपको नीचे वाले रूम से साफ तौर पे दिखेगा, ठीक है। ये नॉर्मल beam है और नीचे से आप देखेंगे तो दिखेगा, ऊपर से भले ही ये कास्टिंग हो जाएगा तो छत का एक लेवल रहता है इसलिए नहीं दिखेगा, लेकिन नीचे से लटक beam दिखते रहता है। लेकिन hidden beam के केस में ऐसा नहीं होगा दोस्तों। जब आप छत बना देंगे, ढलाई हो जाएगा, तो ये ऊपर के छत से भी आपको नहीं दिखेगा और साथ ही साथ नीचे आपका जो एरिया है उधर से भी आपको जो है वो hidden beam दिखाई नहीं देगा। इसीलिए इसका नाम पड़ा है hidden beam, यानी कि छिपा हुआ beam, और देहात में इसको chor beam भी बोलते हैं क्योंकि ये दिखता नहीं है दोस्तों। अब देखते हैं इसको किस साइड से देना है। मान लीजिए, और ये जनरली ज़रूरत कहाँ पड़ती है इसकी, हमारे घर का जो लिविंग एरिया होता है, जो hall होता है, जाहिर सी बात है hall को लोग जो है वो 14 फीट 15 फीट का रखते हैं, तो इसलिए बहुत बड़े एरिया को कवर करने के लिए दोस्तों बीच में एक hidden beam देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्योंकि अगर मान लीजिए living room के बीच में एक कॉलम आ जाए तो समझ लीजिए कि पूरा जो हमारे, अ, अ, hall का जो खूबसूरती है वही चला जाएगा। और इसीलिए hidden beam का इस्तेमाल किया जाता है ताकि इसमें कॉलम ना देना पड़े और हमारा जो अच्छा खासा एरिया है वो एक एरिया में लगे, एक ही रूम के टाइप लगे, और वहाँ पे जो है वो सोफा वगैरह आसानी से लगा सकते हैं, टीवी वगैरह देखने में आपको परेशानी नहीं हो चुकी, बीच में किसी कॉलम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब दोस्तों देखते हैं कि इसको किस साइड से लगाना चाहिए। मान लीजिए हम एक hall बनवा रहे हैं और hall की लंबाई जो है वो पंद्रह बाई दस की है, डायमेंशन इसका पंद्रह बाई दस का है। तो एक beam से दूसरे beam की दूरी एक तरफ से पंद्रह फीट है और एक beam से दूसरे beam की दूरी एक तरफ से जो है वो दस फीट क्या है। तो दोस्तों ध्यान रहे, हमेशा जो हम hidden beam देंगे वो शॉर्टर स्पैन में देंगे, ठीक है। यानी कि जिधर से एक beam से दूसरे beam की दूरी जिस साइड कम होगा, ये हमारे केस में दस फीट वाला दूरी जो है वो कम है, तो हम लोग दस फीट वाले तरफ ही जो है वो hidden beam प्रोवाइड करवाएंगे। दोस्तों समझ में आ गया होगा तो अच्छी बात है, और ये चीज़ क्लियर नहीं है दोस्तों तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं पेपर से आपको जो है इसका डायग्राम बना करके दिखा दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा। अब दोस्तों इसके साइज की बात कर लेते हैं। इसमें सिर्फ दो ये ऊपर वाला जो एक्स्ट्रा बार है वो ही आपको देना है। नीचे का जो बार है दो, नीचे का जो दोनों बार देख रहे हैं आप, ये दोनों दोस्तों जो है वो मेन बार ही है, जो स्लैब का मेन बार है उसी पे इसको बांधते हैं और फिर जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन beam बार जो देख रहे हैं इसको सपोर्ट किए हुए है और आपको एक रिंग प्रोवाइड करवाना है। अब बात करते हैं कि रिंग का क्या साइज होना चाहिए, हमारे beam का क्या साइज होना चाहिए। तो वीडियो चूंकि लंबा हो चुका है दोस्तों, आने वाले अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसका डायमेंशन क्या होता है, इंची टेप से नाप करके बिल्कुल क्लियर जानकारी दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।